नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बर आपको बहुत बहुत सागत हैं तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ Importance Company के Update शेयर कने वाला हूँ तो विडियो को पर लास तक देखिएगा और अब तक अपने चनल को सब्सक्रीब नहीं किया तो जोरू कर लिजएगा Continuous Day Information और अपडेट्स पाने के लिए चैनल को बन रहिएगा तो चलो देख लेते कौनसा कौनसा कमपानी है इस बीडियो के अंदर फर्स्ट जो कमपानी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है F.L.India Limited तेकि F.L.India Limited आप सभी जानते इस कंपानी ऐस एक ऐस कंपानी है जो लगाता लगाता ग्रोथ करते चलन जा रहे है अगर सबसे पहले में इस कंपानी के चर्चा करूँ तो आप देखेंगे कंपानी कहा से कहा तक जर्नी कर चुके है तो कम्पानी COVID के टाइम में इसका जो situation था जो price था करीबन 186 के आसपास और आज कहाँ पे हैं आज इसका high price अगर देखेंगे तो करीबन 1500 के आसपास है तो 186 से 1500 तक जो journey है तो सोचिए कितना बड़ा लंबा सा journey देखने को मिला है इस कम्पानी के तरब से अगर मैं top level तक इसको marking करके दूँ तो करीबन 700 परसन के आसपास company return करके लिए अभी देखें इस company के उपको एक सांधा तरगे से pattern बनने जा रहा है देखें मैं previous patterns को delete कर रहा हूँ जो previous patterns बना था उसका मुझे सांधा तरगे से target भी अचीवा यहाँ पर solder उसके बाद head कम solder बना था finally break out हो और इसका target भी अचीव हो चुग है तो देखें फाइनली यहाँ पर यहाँ बता दू companies के उपर जो levels बना है उस level को मैं अगर marking करू फिर से यह सारे points को delete करके मैं एक बाद level को marking करके देता हूँ face एक level जो बना है वो level देखेंगे तो company के उपर यहाँ पर क्या बना एक cup with 100 patterns बना मतलब यहाँ पर एक सांधा तरीके से क्या बना एक एक हेड बनने है उसके बाद एक सोल्डर बनने के त्यारी कर रहा है तो company के उपर एक सांधर तरीके से pattern skate हो रहा है अभी तक finalize नहीं हुआ क्योंकि pattern compete होने के बाद ही हम लोगो काम करना है ऐसे नहीं कि pattern pattern बनने है मतलब बनता हुआ देखने को मिला है तो मैं एंटी ले लूँगा ऐसे कभी भी मत करिये कि बो pattern किसी भी तरीके से reversal भी हो सकते है जैसे आपर देखिए जब हैर लेबल को टच करने के लिए गया उसके बाद देखने को मिला था उसको record करके उपर गया था तो इसी लेबल को पो रिटेस्ट करके बोपर जाने का कोसिस करेंगे अभी हो देखा जाएगा company करता क्या है सबसे पहले इस company कपर कुछ performance के बारे में चर्चा करेंगा जैसे आप देखेंगे company को performance के बारे में एक चीज़ आपको notice करना पड़ेगा कि company का performance देखेंगे तो ROE जो return up equity है वो कु पहुत सामर देखने को मिला जैसे latest 70% और तीन साल में 20% और पांस साल में 32% यह एक अलग level का मतलब ROCV देखने को मिले है और debt के बारे मात कर तो debt company के ऊपर एक ना के बराबर देखने को मिले है तो सारे points तो ठीक ठाक है अभी net profit के बारे मात करू तो last year में company के 17% तीन साल मे company का 20% और पांस साल में company का 20% तो company के हर दिशा में positive point देखने के कारण ही मैं इस company के उपर continue कर पाता हूँ उसके साथ साथ और एक चीज़ आपको दिखा दू तो company इसके उपर और और भी आपको भरोसा और भी ज्यादा लगेगा कि के company इंडिया में 30% business कर रहा है और जो software company बाहर की कंटीज में बेच रहा है वो 69% के आसपास है और company की total business है वो 92% के आसपास वो भी CPCU business के उपर आ रहा है और non CPCU के उपर 7% के आसपास business हो रहा है तो company के जो business का जो percentage है को कुछ इस तरीके से देखने को मिला है अभी अभी ध्यान देना है इस चीज़े को के company's के पर सबसे बड़ी बात क्या है companies के उपर जो profitable loss है वो इस बार quarterly result जो हुआ वो भी आपको highest sales देखने को मिलेगा expense क्यों भी company control में रखे उस basis में company net profit वो भी लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले तो जब net profit अच्छा खासा growth हो रहा है company का sales बढ़ रहा है सब कुछ अगर ठ SDS public किसी के पास holding आपको कम नहीं दिखेगा उल्टा FS ने क्या किया 9 person holding को बढ़ा कर 14 person कर दी मतलब institution भी continue कर रहा है और FSDS भी इस company के उपर continue करना चाते है अभी इस company के उपर आपके क्या opinion है जोड़ी मुझे comments करके बताना नेक्स चो company उसका नाम है polygap देके इस company के उपर ब कि इतने बड़े crash हो चुके है तो company खतम हो जाएगा company के उपर share बेच कर भाग जाते है तो उसके लिए मैं एक बात बताना चाहूंगा कि हमेशा अच्छे company के उपर और top leader company के उपर sector का जो leader company है उसके उपर कभी भी आपको 20 से 30% discount मिले तो उसके उपर तूट पढ़ना इसी level के का आसपासी anti लिया हूँ और मैं continue करूँगा पहले इस level तक यहाप जो gap है इस gap को fill up करने के लिए आएंगे तो gap फिलाफ होगा तो anti level से अगर मैं इस level के anti level से हमें target तक देखू तो 22% का target मिने का chances है अभी दीखे कम मिलेगा किस तरह के से मिलेगा बहुतों पता नह ही कि यहाँ से फिर से correction भी हो सकता है यहाँ से उपर भी जा सकता है कुछ भी हो सकता है यह market है market है आम इसा इसी तरह के से चलता रहता है तो कहने का मतलब है कि यह company इसको पर जो correction हुआ क्या company का अंदर कुछ गड़बड़ी है बिलकुन नहीं विच्छल एक पर आपको से दिखेंगे तो इंडिया में company 93% business कर रहा है और इस टोप वार्ल में 6% मगर इस company के 87% जो revenue generator है वो wires and cables manufacturing के उपर और जो इसका जो fast moving electric goods मतलब FMEG जो segment है जैसे बाल्फ हो गया जैसे मतलब light हो गया जैसे fan हो गया इस तरीके से जो कोई भी electronics gadget हो गया तो यह जो product से उसको FMEG product का जाता है तो उसके उपर 6.6% का company का revenue हो रहा है जो एक leader player है इस field का तो क्या उस company डूब जाएगा पहले ए बात मुझे comments करके बताईए तो companies के उपर और एक चीज़ में आपको share करू तो सबसे पहले company का quarterly result देखेंगे जो पिछले सालों के तुन्न से इस बार भी company 3700 क्रो तो net profit अलग level में growth हुआ और company का जो investor है उसके बारे में चर्चा करू तो promoter से लेकर Fsds public हर किसी के पास यहाँ पे investment आपको देखने को मिला है तो मेरे इसाब से एक best तरीके से यहाँ पे holding और investment देखने को मिला है बाकी इस company के उपर आपके opinion है जो रूब मुझे comments करना लिके जिस तरीक से बना है वो में आपके साथ share कर चुगा हूँ नेक्स चो कमपने उसका नाम है LTE माइंट्री देखे LTE माइंटी के उपर एक level के बारे में चर्चा कर तो LTE माइंटी के उपर एक बड़ा सा fall देखने को मिला और fall कहा से देखने को मिला जो इसका target level था उसी target level को को achieve करने के बाद ही बहुत से fall हुआ है तो target कहा पर एंटी था यहां पर देखे एंटी इसलिए बना था क्योंकि कब बना उसके बाद एक handle pattern create हुआ फाइनली इस label को breakout किया और उसके बाद देखे धिरिदे करके target कर एचीवर है देखे मुझे कुछ बार बहुत सरे comments भी मिलते हैं कि सर आप बार बार कफ भी धरने patterns को ही follow करते हैं बाकी patterns को follow क्यों नहीं कर रहे हैं बहुत सारे तो patterns है उसको follow क्यों नहीं कर रहे हैं देखे जो patterns मुझे पैसा बना कर दे रहे हैं क्या मैं उसको छोड़ दूँ सबसे पहले एक question cancel मुझे दीजी अगर मान के चलिए आप पांस साल से साथ साल से एकी strategies को follow करके काम कर रहें तो आठ साल में मुझे जो रिसार्च करके मुझे जो patterns सही लगा जिस patterns में मुझे पैसा बना है और जिस patterns के मतलब से मुझे पैसा बन रहा है तो क्या उस patterns को छोड़ दूँ क्या मैं इस market में research करने के लिए आया हूँ ऐसे नहीं है मुझे पैसा कमाना है इतने दिनों तक मैंने research कर लिया आभी मुझे उसके उपर एक ही patterns के उपर मुझे बार बार एंटी लेना है और सही तरीके से सारे चीजों को study करके एंटी लेना है देखें दूसली का एक मतलब comments मुझे हमेसा अच्छा लगता है उन्होंने ए इंप्रूम नहीं होगा उसको उससे मुझे कभी भी डर नहीं लेगेगा मतलब मैं कभी इसको डरूंगा नहीं जो व्यक्ति एक ही strategies को सौ बार पैक्टिस किया है तो उस व्यक्तिसे में डरता हो क्योंकि उसका hit अलग level में होगा उससे पंगा लेना इतना आसान नहीं होगा तो मैं भार बार बोलता हूँ आप एकी strategies को follow करके काम करिए तेखी इतने सारे ज्यादा चीज बोनने का जूरूत नहीं कि एक आप कहेंगे सर ज्यादा ग्यान मत दिजिए मुझे सारे ग्यान मुझे पता है तो प्लीज आपकी साब से जूरू काम करिए तो मैं यह जिस तर अपने ने जूरू कमेंट्स करके बताना फिलाल के लिए इस कमपानी के पर कोई टेर नहीं है क्योंकि जिस तरी किसे करेक्शन हुआ और वह भी रेजल आने के बाल तो अभी देखना बागी है कि कि इस तरी किस तरी किसे निया प्रैटन केट करता है निया कोई strategies इंप्रू फिर से second time क्या बना है फिर सेएक soldier pattern कियट किया और third time यहापे क्या बना है यहापे third time company के उपर एक क्या बना? एक patterns गेड़ हो तो इसका म्तलब shoulder come solder उसके बाद head बना, मुझे एक USSR चाहिए, उसके बाद'T फिर से मैं Nwnieц के लिए टार रहा होगा तो company फिर से एक बार एक बार बहुत बड़ा एनांस्मेνट किया, हर तीन के बतले एक सेयर मिलेगा, और पिछले बार हर एक के बतले दो सेयर मिला था, 2014 में, तो बहुत दिनों पहले एक बर bonus दिया था, और 2019 में अभी company फिर से 5 साल के बार फिर से एक बर bonus देने जा रहा है, त तो मैं भी कहूंगा, इस company दूर रहे तो अच्छा है, बागी आपकी क्या opinion है, जूरू comments करना है, और मैं कोई से भी register person नहीं हूँ, कि मैं आपको कोई recommend करूँ, तो काम करना है, तो please एक बार खुद के opinion की साथ से करना, मिलते नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए कि आपकी करना है, अज्ब रहे तो रहे धन्यबाद करना है, जूरू करना है, जूरू में एक्रेंदी सन्वटर करना है, तो तो आपकी करना हैं।